थोड़ा खाना खाते ही पेट का फूल जाना या ऐसा महसूस होना कि आपका पेट भर चुका है या यूं होना कि आपको जो भूख लग रही थी वो रुक जाना, इसको फैटी इन्फिल्ट्रेशन ऑफ लीवर कहते हैं। मैं हूं आपका खादिम डॉक्टर नजम रेहान। आज Fatty Liver के बारे में आपसे गुफ्तगू करूंगा। बहुत सारे लोग सबसे पहले तो Fatty Liver को देखकर बहुत घबरा जाते हैं, परेशान हो जाते हैं। कई लोग पैनिक सिचुएशन में आ जाते हैं क्योंकि वो इंटरनेट पर जाते हैं, इंटरनेट वाले बताते हैं कि Fatty Liver ग्रेड वन में होगा तो ये होगा और ये फिर ये लिवर सिरोसिस में कन्वर्ट हो जाएगा, फिर फलां फलां सारी चीज़ें होंगी। देखिएगा, ये नॉर्मल Fatty Liver वाले लोगों को नहीं होता है, ये उन हजरात, उन ख़वातीन को होता है जिन लोगों ने बहुत ज़्यादा स्टेरॉइड्स, पेन किलर्स और अद्वियात का इस्तेमाल किया है, तो वो लोगों के साथ ये मसला हो सकता है कि Fatty Liver जो है लिवर सिरोसिस की बीमारी में मुब्तला कर दे आपको। लेकिन आम लोगों को इससे कोई खतरा नहीं होता, लिवर का कैंसर भी नहीं होता। सबसे पहले अपने जहन से इस बात को निकाल लीजिएगा। अब चलते हैं Fatty Liver होता क्यों, ये बहुत अहम मसला है। आपका जो खाने पीने का पैटर्न है वो गलत है। आपका रात का खाना रात के ग्यारह बजे होता है तो फिर आपको बहुत बड़ी दिक्कत में आप पड़ जाएंगे। सुबह का खाना दिन के बारह बजे होता है तो भी आप बहुत बड़ी दिक्कत में पड़ जाएंगे। और खाने के फौरन बाद अगर आप पानी पी रहे हैं तो फिर ये होना लाजिम है, ठीक है ना। इसका खास ख्याल रखिएगा। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इरशाद फरमाया है कि खाने से पहले पानी पीना, खाने के बीच में पानी पीना शिफा है, खाने के फौरन बाद पानी पीना वबा है, यानी कि मर्ज को लाने वाला अमल है, और यही अमल एसिडिटी में आपको मुब्तला कर सकता है। तो सबसे पहली चीज है कि दो तरह के लोग पाए जाते हैं, एक वो जो Fatty Liver को सर पर बिठा लेते हैं और बहुत घबरा जाते हैं, गली कूचों में घूमते रहते हैं, ना जाने इंटरनेट पर कितने नुस्खों का इस्तेमाल कर लेते हैं। अब इन नुस्खों के साथ एक और मसला होता है कि ये लिवर के पूड़ी वाले हर जगह पाए जाते हैं और हर शहर में पाए जाते हैं। तो ये लिवर की जो पूड़ी होती है उस पूड़ी के अंदर जो है कुछ बहुत ही पुराना नुस्खा नहीं होता, जी बिल्कुल नहीं होता। उसके अंदर सोडा होता है और उसके अंदर फिटकड़ी होती है जिसको बिरिया कर कर देना पड़ता है। अगर फिटकड़ी बिरिया नहीं हुई है और वैसे ही पेशेंट को दे दी तो फिर जो है किडनी डैमेज हो सकती है और बहुत सारी दिक्कत होती है। इसीलिए इससे बचा करें। और अपने और दूसरे किस्म के वो लोग हैं जो लोग बिल्कुल भी लिवर का जो मसला होता है उस मसले को किसी भी हाल में सीरियस नहीं लेते और वो बढ़ता जाता है, फिर वो हेपेटोमेगाली में कन्वर्ट हो जाता है। तो इस तरह की दिक्कतें ना करें। अगर आपको इस तरह से बताया है तो अपना लाइफस्टाइल का पैटर्न जो है वो बदल दें। अगर आप नॉन डायबिटिक हैं, गन्ने का जूस का इस्तेमाल करें, बहुत फायदा होगा। चरैता बहुत आसान सी दवाई है, कहीं भी मिल जाती है, बहुत फायदा देती है लिवर के मसले में। चरैता का इस्तेमाल करें, चरैता कैप्सूल दो गोली सुबह दो गोली शाम खाने से पहले इस्तेमाल करें और खासकर ब्रॉयलर चिकन को बंद कर दें। इसके साथ जो दूसरा अहम मसला है, इससे आराम हो जाना चाहिए। ना होने की सूरत में लिवरोज 72 कैप्सूल तिब्बत नबी के हलाल स्टोर पर दस्तयाब होता है। ये कैप्सूल तीनों टाइम हर खाने के बाद इस्तेमाल करें और परहेज का खास ख्याल करें। दूध वाली चाय से दूर रहें, दूध पिएं और डिकाशन पिएं। इंशाअल्लाह इस पर अमल करिएगा, आप बहुत जल्द ठीक हो जाएंगे।
डॉक्टर नजम रेहान से अब आप ऑनलाइन कंसल्टेशन कर सकते हैं।
डॉक्टर नजम रेहान का ऑनलाइन ऐप आप गूगल प्ले से डाउनलोड करें। डॉक्टर नजम रेहान के सिलेक्ट डॉक्टर ऑप्शन पर क्लिक करें, अवेलेबल स्लॉट को चूज़ करें और पेमेंट करें। इसके बाद आपका कंसल्टेशन स्टार्ट हो जाएगा।